Hey everyone, this is Monica Dua, your geography faculty. Welcome to Safal 2.0 batch. मुश्किल वक्त मैडम सक तो कैसे हैं आप सभी? सो, आज की क्लास में हम लोग जो है अपना नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर का नाम है transport and communication. इस चैप्टर में बेसिकली हम बात करने वाले हैं ट्रांसपोर्ट और Communication की, बट इसको हम पढ़ेंगे वर्ल्ड एस्पेक्ट से। मतलब हम वर्ल्ड में जानेंगे कि वर्ल्ड में, संसार में जो है कौन कौन से अलग अलग जो है हमारे ट्रांसपोर्ट के मीडियम है, कौन कौन से हमारे Communication के मीडियम है। तो चैप्टर थोड़ा सा लेंदी है। अच्छा, मैं ना बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स पढ़ रही थी, बच्चे बोल रहे थे कि मैम आप लोग ना बेशक वन शॉट में कवर करो बट सारा कंटेंट कवर किया करो। तो भाई पहले तो आप मेरे को ये बताइएगा, हम बेशक वन शॉट में कवर करते हैं बट कंटेंट हम सारा का सारा जो है वो कवर करते हैं। अब जब हम लोगों ने स्टार्ट किया था ये वाला बैच, स्पेशली Geography की जब क्लासेस स्टार्ट हुई थी, तो आप लोगों ने बोला था कि मैम अगर आप आधा चैप्टर एक दिन कराएंगे और आधा एक दिन कराएंगे तो हमारा कवर कैसे होगा। तो आप लोगों ने खुद ही बोला था कि मैम वन शॉट में लेकर आओ। अब जब वन शॉट लाना स्टार्ट कर दिया तो आप लोग कह रहे हो कि मैम आप वन शॉट मत लेकर आओ या फिर लाइक सारा कवर करो। तो भाई देखो, पहली बात तो वन शॉट का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि हम कुछ भी छोड़ देते हैं, हम सारे के सारे टॉपिक्स को कवर करते हैं। वन शॉट में भी मैं आपको सारा का सारा बताती हूँ कि कौन से टॉपिक से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये भ्रम अपने दिमाग से कृपा करके निकाल दीजिए कि वन शॉट में जो है आपका कंटेंट को ही हम छुड़वा रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, हम अपने सारे कंटेंट को कवर कर रहे हैं। क्लियर? अब बात करें अगर हम आज के इस चैप्टर की, तो बेसिकली हमारा ये जो चैप्टर है ना, ये स्टैटिक चैप्टर है, मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, ठीक है। इसमें समझाने की चीजें कम है, रट्टा मार चीजें हैं ज्यादा। हो सकता है किसी किसी स्लाइड पे आपको ये भी लगेगा कि यार ये क्या है, मैम ने तो बस स्लाइड को पढ़ के बस इसको ऐसे ही एक्सप्लेन कर दिया। भाई क्योंकि उसमें कुछ एक्सप्लेन करने का है ही नहीं, क्योंकि अलग अलग ट्रांसपोर्ट वो आएंगे, वेज आएंगे, ठीक है, हाईवेज आएंगे, कौन किसको कहां से कनेक्ट करता है, बस यही आपको पढ़ना है और यही आपका बोर्ड्स में भी पूछा जाता है और CUET में भी पूछा जाता है। तो मैं आपको पहले ये बात कहकर चल रही हूँ कि बहुत सारी जो चीजें हैं इस चैप्टर के अंदर स्टैटिक आएंगी, ठीक है, तो ये दिमाग में रखकर चलना। वही है, लेक्चर वन करेंगे हम, पहला ही लेक्चर है, ठीक है। बात करेंगे सबसे पहले हम लोग जो है ट्रांसपोर्ट के बारे में कि अलग अलग ट्रांसपोर्ट के जो वो होते हैं, ट्रांसपोर्ट क्या होता है उसके बारे में जानेंगे। फिर हम टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के बारे में जानेंगे कि अलग अलग संसार में कौन कौन से ट्रांसपोर्ट के साधन हैं, लाइक लैंड ट्रांसपोर्ट, ठीक है, एयर ट्रांसपोर्ट, वाटर ट्रांसपोर्ट, उन सब के बारे में जानेंगे। फिर हम जानेंगे Communication के बारे में और फिर एट द एंड हम अपने कुछ एमसीक्यूज को कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रांसपोर्ट की, ठीक है। तो कह रहे हैं transport is a facility और a service for a carriage, for the carriage of person or goods from one place to another using humans, animals, different kind of vehicles. तो भाई देखो, ये तो बहुत ही आसान बात लिखी हुई है और I guess ये एक ऐसी बात लिखी हुई है जो बहुत ही पढ़ के भी समझ में आ रही है कि ट्रांसपोर्ट जो है एक सुविधा होती है या एक सर्विस होती है जिसमें आप लोगों को भी लेकर जाते हो। कैरिज का मतलब होता है लेकर जाना, और साथ ही साथ चीजों को भी लेकर जाते हो। मतलब ट्रांसपोर्ट जो है सिर्फ लोगों को ही एक जगह से दूसरी जगह पर नहीं ले, मतलब ट्रांसपोर्ट में सिर्फ लोग ही एक जगह से दूसरी जगह पर नहीं जाते हैं, बल्कि चीजें भी एक जगह से दूसरी जगह पर जाती हैं। ट्रांसपोर्ट में भी आप ह्यूमंस का यूज करते हो, एनिमल्स का यूज करते हो और अलग-अलग टाइप के व्हीकल्स का भी यूज करते हो, ठीक है। It is an organized service industry that handles loading, unloading and delivery. बिल्कुल, सबसे बड़ी बात तो ये एक ऑर्गेनाइज्ड सर्विस है, ठीक है। प्रॉपर ऑर्गेनाइज होता है, पैटर्न्स होती हैं, सारी चीजें होती हैं, रूट्स होते हैं, नोड्स होते हैं, लिंक्स होती हैं, सारी चीजें होती हैं। और साथ ही साथ इसमें ये, इसमें आप किसी सामान को लाके लोड भी करते हो। अनलोडिंग मतलब आपने कहीं से सामान मंगवाया है तो वो आपके एरिया में आके जब उतर रहा है तो अनलोडिंग भी होता है और डिलीवरी भी होता है, चीजों को आप एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाते भी हो। तो तीनों तरीके से चीजें ट्रांसपोर्ट के अंदर होती है, ठीक है, बढ़िया। द, अब हम बात करते हैं मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट की, कि हमारे ट्रांसपोर्ट के डिफरेंट डिफरेंट मोड्स जो हैं वो कौन-कौन से हैं। तो अगर हम बात करें ट्रांसपोर्ट के मोड्स की तो या बचपन से पढ़ते आ रहे हो, लैंड, वाटर, एयर और पाइपलाइन, ठीक है। अब लैंड, वाटर, एयर के बारे में तो आपने पढ़ा है और मेरे को नहीं लगता मुझे इसको एक्सप्लेन करने की जरूरत है, क्योंकि पांचवी क्लास से ही ये चीजें बच्चे पढ़ना शुरू कर देते हैं, ठीक है। बट आजकल जो है पाइपलाइन भी एक मोड माना जाता है, क्योंकि कुछ चीजें लिक्विड हमारा मटेरियल ऐसा होता है वो भी हमें ट्रांसपोर्ट करना होता है। अब भैया लिक्विड को किसमें लेकर जाएँगे, तो लिक्विड के लिए हम पाइपलाइन, टैंकर्स वगैरह यूज करते हैं, ठीक है। They are use for inter regional. Inter regional का मतलब होता है एक एरिया से दूसरे एरिया में, ठीक है। लेट्स टेक एग्जांपल, जैसे मान लीजिए आपको कोई सामान जो है कैलकाटा से बॉम्बे पहुंचाना है, चेन्नई पहुंचाना है, तो दैट इज इंटर रीजनल, मतलब अंतरराष्ट्रीय, अंत, आ, आप ये बोल सकते हो इसका यहाँ पे अंतर क्षेत्रीय है, ठीक है। और एक होता है इंट्रा रीजनल। इंट्रा रीजनल का मतलब होता है एक ही एरिया में एक जगह से दूसरी जगह पर। जैसे अगर मैं बात करूँ हरियाणा की, तो हरियाणा में मान लो आपको कोई सामान पानीपत से सोनीपत पहुंचाना है, पानीपत से अंबाले पहुंचाना है, दैट इज इंट्रा रीजनल। जब एक ही एरिया से दूसरे एरिया में आप, सॉरी, एक एरिया में, एक पर्टिकुलर एरिया में एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाओगे तो वो इंट्रा रीजनल, और इंटर रीजनल का मतलब है एक एरिया से दूसरे एरिया में, ठीक है। तो ऐसे हम ट्रांसपोर्ट को यूज करते हैं, ठीक है। सिर्फ जो, अच्छा, सारी जो चीजें हैं लाइक लैंड, वाटर, एयर, इसमें आपका सामान भी जाता है और आपके लोग भी जाते हैं, लेकिन पाइपलाइन आपकी ऐसी होती है जो सिर्फ और सिर्फ सामान को लेकर जाते हैं, क्योंकि पाइपलाइन में इंसान बैठ के नहीं जा सकता, दम घुट जाएगा, ठीक है, क्लियर। तो ये भी आप ध्यान रखना, यहाँ से क्वेश्चन भी बनता है कि कौन सा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट जो है एक एक्सेप्शनल केस है जो सिर्फ और सिर्फ चीजों को कैरी करता है, ना कि पीपल को। तो आंसर क्या जाएगा? पाइपलाइन। क्लियर, ठीक है। सच सेवरल प्लेसेस, मतलब जो जगह होती है उनको नोड्स बोला जाता है, वो आपस में कनेक्टेड होते हैं लिंक से, आपस में एक दूसरे से लिंक से कनेक्टेड होते हैं, और इस तरीके का जो पैटर्न बनता है हम उसको नेटवर्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नेटवर्क बोलते हैं। क्लियर, ठीक है। अब हम बात करेंगे अलग-अलग ट्रांसपोर्ट की। लैंड ट्रांसपोर्ट सबसे पहले इसमें जो है सामान हो चाहे आपका इंसान हो चाहे कुछ भी हो, वो रोड्स और रेल्स के थ्रू जाता है। तो इस तरीके में जो मूवमेंट होती है, रोड ट्रांसपोर्ट में जो मूवमेंट होती है, जो चीजें जाती हैं वो या तो रोड से जाएँगी या रेल्स से जाएँगी, ठीक है। Earlier human themselves were carriers such as palanquin यानी पालकी और डोली, later pack animals such as mules, horse, camels were used. अगर हम स्टार्टिंग की बात करें, जब हमारा ट्रांसपोर्टेशन डेवलप नहीं हुआ था तब इंसान ही एक जगह को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाया जाता था। जैसे आपने देखा होगा पालकी, पालकी होती थी, है ना, तो डोली होती थी जो जाती थी, तो उसमें इंसान ही, तो आपने देखा होगा ना पुरानी मूवीज में कि चार लोग जो होते हैं वो पालकी को उठाकर जा रहे होते हैं, ठीक है, तो वो होता था। फिर धीरे धीरे एनिमल्स को यूज किया जाने लगा, ठीक है। म्यूल्स आपके जो है माउंटेनियस एरियाज पर होते हैं, हॉर्सेस आपके घोड़े होते हैं, ठीक है, और कैमल्स की अगर हम बात करें तो कैमल्स आपके जो होते हैं ऊँट होते हैं, ठीक है, clear. Dogs and reindeers were used in North America. Dogs और रेंडियर्स जो होते हैं ये आपके नॉर्थ अमेरिका में यूज होते हैं। इंडिया में अगर हम बात करें तो इंडिया में बैलों का यूज किया जाता था चीजों को खींचने के लिए, ठीक है। बैलगाड़ियां आप लोगों ने सुना होगा ना, बुलक कार्ट्स, तो ये उसी की बात की जा रही है, ठीक है। The revolution came after invention of steam engine in eighteen century. कह रहे एटीन सेंचुरी में जब स्टीम इंजन इन्वेंट हुआ उसके बाद तो भाई रेवोल्यूशन आ गई। क्यों? क्योंकि इसके बाद हमारी रेलवेज जाकर डेवलप हुई है और रोडवेज भी जो है वो जाकर डेवलप हुई है, क्योंकि बहुत सारे टाइप के इंजन डेवलप हुए। तो अब जो है फिर आपका रोडवेज और रेल, रेलवेज जो है वो डेवलप हुआ, पर उससे पहले इंसान और जानवरों का ही उपयोग ट्रांसपोर्टेशन के लिए, स्पेशली लैंड ट्रांसपोर्टेशन के लिए किया जाता था। बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। Among the new means of land transport are pipelines. मैंने आपको बोला ना पाइपलाइन, रोपवेज, केबलवेज, ये नए हैं, ठीक है। पाइपलाइन तो आपको बताया पेट्रोलियम जाता है पाइप्स के थ्रू, ठीक है, ना, आपका नेचुरल ऑयल जाता है। रोपवेज आपने पहाड़ी एरिया में देखा होगा, रोपवेज और केबलवेज। जैसे अगर आप लोग मंसूरी वगैरह जाते होगे तो वहां भट्टा फाल है। अभी वहां पे क्या है ना कि आप जैसे डेढ़ दो किलोमीटर के डिस्टेंस पर है, ठीक है, जिस एरिया से आप जाते हैं, तो वहां पैदल तो भाई देखो पहाड़ों में डेढ़ दो किलोमीटर भी बहुत ज्यादा होता है। तो ऐसे वो बड़ी बड़ी केबल्स होती हैं और उसके अंदर वो ट्रॉलीज होती है, उस ट्रॉलीज में बैठकर जाते हैं, तो वही आपका रोपवेज और केबलवेज है। क्लियर हो गया होगा।
Ropes and cableways are generally found on steep mountain slope. देखो आई गया ना, ये कहाँ पर मिलता है आपको? माउंटेनियस एरिया में मिलता है, क्योंकि वहां पर रोड्स बनाना पॉसिबल नहीं है और पैदल इंसान जाएगा तो भाई थक हार के उसकी हालत खराब हो जाएगी, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखना। अब हम बात करेंगे स्पेशली रोड्स के बारे में। It is the most economic for short distance and gaining importance for freight. Freight का मतलब सामान होता है। Transport due to its door to door service. भाई सीधी सी बात है, छोटा डिस्टेंस आपका सबसे ज्यादा रोड्स के थ्रू ही कवर होता है। फिलहाल इसकी इंपॉर्टेंस इसलिए बन रही है क्योंकि इसमें आप सामान को एक डोर टू डोर सर्विस आपको मिल जाती है, ठीक है। जैसे अभी आजकल आप सामान मंगाते हो, ठीक है, आपने खाना जोमेटो से ऑर्डर किया, अब ये तो नहीं है ना भैया जोमेटो वाला भैया उड़ के आपके घर में आएगा, तो भैया उसके पास बाइक्स वगैरह होती हैं तो वो आपके घर तक आपको सर्विस प्रोवाइड करते हैं। मेटल रोड्स होते हैं आपके पक्का रोड्स, ये इनको ऑल वेदर रोड्स बोला जाता है। ऑल वेदर रोड्स इसलिए बोला जाता है क्योंकि भैया ये पक्के रोड हैं, हर मौसम में ये आपका साथ देते हैं, ठीक है, मतलब कैसे हर मौसम में आप इसके ऊपर चल सकते हो, खराब नहीं होते हैं। जबकि अनमेटल रोड्स आपका कच्चा रोड्स होते हैं और ये सभी सीजन में जो है साथ नहीं देते हैं, क्योंकि कच्चे होते हैं तो बारिश के दिनों में क्या होता है, आ, आप समझ रहे हो, कंस्ट्रक्शन वगैरह मतलब इनका इतना अच्छे मटेरियल से बने नहीं होते हैं, तो बारिश के दिनों में इनके ऊपर चलना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। Though heavy rains and floods make both the roads unserviceable. हाँ, लेकिन एक बात जरूर है, अगर एक्सट्रीम लेवल की बारिश आ जाए, फ्लड आ जाए, तो भाई उस टाइम पे पक्का रोड भी काम का नहीं रहता है, ये तो आपको पता ही है ना, ठीक है। The quality construction and maintenance of roads is better than in developed countries, in developing countries as it requires heavy expenditure. भाई ये भी बहुत फर्क पड़ता है। डेवलपिंग कंट्रीज होंगी, जो विकासशील देश हैं, वहां पर आपको रोड्स उतने ज्यादा अच्छी क्वालिटी के नहीं मिलेंगे, या मतलब ऐसे होंगे, पक्का रोड भी होंगे, लेकिन वो पक्का रोड आप ये लगाकर चलो कि थोड़ी सी भी एक्स्ट्रा बारिश आई तो वो सहन नहीं कर पाएंगे, मौसम की मार को सहन नहीं कर पाएंगे। लेकिन यही अगर आप डेवलप्ड कंट्रीज देखोगे, यूएस, वेस्टर्न यूरोप, उनकी कंट्रीज अगर आप देखोगे तो वहां पर आपको रोड्स की क्वालिटी कंस्ट्रक्शन अच्छा मिलेगा। कारण क्या है भैया? पैसा, सीधी सी बात है, क्योंकि आपको भी पता है कि इनको बनाने के लिए अच्छा खासा अमाउंट ऑफ पैसा चाहिए होता है। तो वही है भाई, सी जितना ज्यादा आप कहते नहीं है वो गुड़ डालोगे नहीं शहद डालोगे उतना मीठा होगा, ऐसा कुछ बोलते हैं, तो वो वही चीज है कि भाई इनके लिए पैसा ज्यादा चाहिए होता है, तो डेवलप्ड कंट्रीज के पास अच्छा पैसा है तो वो रोड भी अच्छी क्वालिटी के बनाते हैं। Clear? The total motorable road length of the world is about 15 million kilometre. अब मोटरेबल रोड लेंथ क्या होता है? मोटरेबल रोड लेंथ का मतलब होता है ऐसी रोड लेंथ जिसके ऊपर मोटरेबल मतलब कोई गाड़ियां वाड़ियां सब चल सकती हैं, तो उतनी लेंथ पूरे वर्ल्ड की कितनी है? 15 मिलियन किलोमीटर। और सबसे ज्यादा जो है वो कहां पर है? नॉर्थ अमेरिका में 33%। मतलब 15 मिलियन किलोमीटर की लेंथ में से अकेले 33% जो रोड्स हैं, मोटरेबल रोड्स हैं, वो नॉर्थ अमेरिका में है, जिससे हम ये कह सकते हैं कि नॉर्थ अमेरिका में रोड की डेंसिटी सबसे ज्यादा है। और ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि कौन से कॉन्टिनेंट की रोड डेंसिटी सबसे ज्यादा है, that is North America. Although North America compare to In Western Europe registered high number of vehicles as well as highest road density. ठीक है, साथ ही साथ आप ये भी देखोगे नॉर्थ अमेरिका में अगर आप वेस्टर्न यूरोप से कंपेयर करोगे तो व्हीकल्स भी ज्यादा है और रोड डेंसिटी तो मैंने आपको बता ही दिया वहाँ पे क्या है, ज्यादा है। तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है आपका एक नंबर का। ठीक है, और रोड डेंसिटी का मतलब क्या होता है तो जान लेते हैं। Total length of road पर 100 स्क्वायर किलोमीटर ऑफ द एरिया। भाई सीधी सी बात है, वन स्क्वायर किलोमीटर के अंदर कितनी रोड लेंथ है उसको आप क्या बोलोगे, रोड डेंसिटी बोलोगे। क्लियर? ठीक है, that is what called road density. और रोड डेंसिटी सबसे ज्यादा अच्छी कहां पर है आपकी, नॉर्थ अमेरिका में है। अब हम बात करते हैं traffic flows. It refers to the traffic on road that has increased dramatically in recent years. बिल्कुल, ट्रैफिक फ्लोज का मतलब यही है कि हमारा कितना ट्रैफिक जा रहा है। और अगर आप पिछले कुछ सालों में देखोगे तो भैया रोड पर ट्रैफिक अंधाधुन बढ़ गया है। और दिल्ली की तो अगर मैं बात करूं तो भाई आप कभी भी चले जाओ, आपको जाम मिलना ही मिलना है। As the road network cannot cope with the demands of traffic, so congestion occur. भाई सीधी सी बात है भैया, उतना रोड का हमारे पास एरिया नहीं है, नेटवर्क नहीं है और व्हीकल्स हमारे पास ज्यादा हो गए हैं, तो जिसकी वजह से कंजेशन पैदा हो जाता है, मतलब भीड़ भाड़ पैदा हो जाती है। ठीक है, अब मान लो एक बात बताओ, इतू सा रोड है निकलने का, ठीक है, और उस पर व्हीकल्स आ रहे हैं बहुत सारे, तो अपने आप कंजेशन पैदा होगा ना, अपने आप जाम लगेगा। क्लियर? अब हम बात करेंगे हाईवेज की। ये मेटल रोड्स होते हैं, ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है। और इनके ऊपर जो व्हीकल्स की मूवमेंट होती है वो अनऑब्स्ट्रक्टेड होती है, जैसे आपने हाईवेज देखे हैं। और अब तो इंडिया में भी बहुत अच्छे अच्छे हाईवेज डेवलप हो गए हैं। अगर आप मान लीजिए यहाँ से वहां जाते हैं, क्या बोलते हैं आपने, हरिद्वार जाना है, तो आप अपना मेरठ एक्सप्रेस वे देख लो भाई, कितना बढ़िया हाईवे बन गया है, ठीक है। अपना दिल्ली से बॉम्बे वाला हाईवे देख लो भाई, बारह घंटे में आप पहुंच जाते हो। तो ये जो हाईवेज होते हैं, पहली बात तो ये पक्के रोड्स होते हैं, ठीक है, क्योंकि इनको पता है इनके ऊपर बहुत हैवी व्हीकल्स भी ट्रेवल करता है, ठीक है। दूसरी सबसे बड़ी बात ये, इनके ऊपर जब मूवमेंट होती है ना व्हीकल्स की, एकदम स्मूथ मूवमेंट होती है। These are 80 meter wide with separated traffic lanes, bridges, flyovers, dual carriageways. बिल्कुल, एक तो इनकी लेंथ आप ध्यान रखना 80 मीटर वाइड होती है, लेंथ नहीं सॉरी विड्थ, चौड़ाई कितनी होती है 80 मीटर। अब ये रोड्स के कंपेटिवली 80 मीटर बहुत अच्छी है। अब कईयों को लग रहा होगा 80 मीटर होता ही क्या है, बट अगर आप रोड्स के कंपेरिजन में देखोगे तो 80 मीटर एक अच्छी विड्थ मानी जाती है। दूसरा, ट्रैफिक लेन्स अलग अलग, ऐसे आपने देखा होगा लाइंस बनी होती है, कई कई बार तो आपने देखा भी होगा कि वो स्पेशल मेंशन होता है कि यहाँ ये जो है बड़े व्हीकल्स की लाइन है, ये जो है आपके जो फोर व्हीलर्स होते हैं लाइक गाड़ी वगैरह उनके लिए है, टू व्हीलर्स की अलग होती है, तो आपके ट्रैफिक लेन्स अलग होंगी, ब्रिजेस अलग होंगे, फ्लाईओवर अलग अलग बने हुए होंगे। तो इस तरीके से सारी फैसिलिटीज होती हैं हाईवेज पर। नॉर्थ अमेरिका की अगर हम बात करें तो नॉर्थ अमेरिका में बहुत अच्छा आपका हाईवे का नेटवर्क देखने को मिलता है, बढ़िया।
Pacific coast is linked to Atlantic coast. Vancouver is connected to Newfoundland by Trans Canadian Highway. ठीक है, ये आप ध्यान रख लेना, ये आपसे पूछता है ट्रांस कैनेडियन हाईवे किसको कनेक्ट करता है। ठीक है, तो ट्रांस हाईवे कैनेडियन हाईवे से वैंकूवर जो है वो न्यू फाउंडलैंड से कनेक्ट होता है और एडमंटन जो होता है वो एंकरेज से अलास्का हाईवे से कनेक्ट होता है। तो भाई ये है रट्टा मार, इसमें समझाने का कुछ नहीं है, बस आपको याद रखना है कि अलास्का हाईवे किसको कनेक्ट करता है और कैनेडियन ट्रांस कैनेडियन हाईवे जो है वो किसको कनेक्ट करना है, करता है, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें ट्रांस कॉन्टिनेंटल स्टुअर्ट हाईवे, अच्छा वैसे कईयों के दिमाग में आ रहा होगा कि मैम ट्रांस कॉन्टिनेंटल क्या होता है, तो ट्रांस कॉन्टिनेंटल का मतलब होता है जो आपके एक कॉन्टिनेंट को कनेक्ट, दो कॉन्टिनेंट्स को कनेक्ट करते हैं। ठीक है, कुछ हाईवेज ऐसे भी हैं, ठीक है, जो आपके एक हाईवे, एक कॉन्टिनेंट को दूसरे कॉन्टिनेंट से कनेक्ट कर रहे हैं। तो इसी में है एक स्टुअर्ट हाईवे जो आपका डार्विन मेलबर्न को लेकर जो है, ठीक है, इनको कनेक्ट करता है, एलिस स्प्रिंग्स ऑस्ट्रेलिया तक कनेक्ट करता है। ठीक है, यूरोप में भी अच्छा खासा हाईवे का नेटवर्क है, बढ़िया। ठीक है, Moscow Vladivostok highway is important for Russia, बिल्कुल ये बात आप ध्यान रखना। मॉस्को आपको पता है रशिया की कैपिटल है, ठीक है। व्लादिवोस्तोक ये एक हाईवे बना हुआ है, मॉस्को को व्लादिवोस्तोक हाईवे कनेक्टिविटी देता है और रशिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और आ, हमारी जो आ, जो आपकी चाइना जो कंट्री है वहां पर भी जो है बहुत सारे हाईवेज ऐसे क्रिस क्रॉस में जा रहे हैं, तो मतलब बहुत सारे हाईवेज कनेक्ट हो रहे हैं। इंडिया की अगर हम बात करें तो एन एच सेवन, ठीक है, जो वाराणसी से कन्याकुमारी को कनेक्ट करता है, is the longest highway of the country, याद रखना इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इंडिया में एक गोल्डन क्वाड्रिलेटरल भी है जो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, ठीक है, बट I guess ये तो बन चुका है ना शायद, ठीक है। Now N H forty four has become the longest running highway इस कनेक्ट, हाँ ये आप ध्यान रखना। अभी आपका जो है ना एन एच फोर्टी फोर जो है वो आपका लॉन्गेस्ट हाईवे कनेक्टिंग बन चुका है, ठीक है। ये नाम चेंज हुआ है इसका, अभी एन एच फोर्टी फोर है जो हमारे इंडिया का सबसे लॉन्गेस्ट हाईवे है इंडिया का, और ये श्रीनगर को कन्याकुमारी से कनेक्ट करता है, ये आप ध्यान रखना, लॉन्गेस्ट हाईवे। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल आपका जो है वो चार मेट्रोपॉलिटन सिटीज को कनेक्ट करता है, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। तो इस तरीके से क्वाड्रिलेटरल बन जाता है, ठीक है। N H seven is renamed as national, देखो आ गया ना वही बात, एन एच सेवन का ही नाम एन एच फोर्टी फोर हो गया, तो कंफ्यूज मत होना। In Africa Algiers in north is connected to Guyana and Cairo connected to Cape Town in south, ठीक है। अफ्रीका में भी हाईवे है, जैसे एक एल्गीर्स है जो कि गुयाना से आपका कनेक्ट है, ठीक है, और कायरो से आपका कनेक्ट है और केप टाउन तक कनेक्ट है। केप टाउन आपका साउथ अफ्रीका के साउथ में एकदम पड़ जाता है, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करेंगे बॉर्डर रोड्स की। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है। These roads lays along the international boundaries. भाई बॉर्डर रोड्स का नाम से ही पता चल रहा है, बॉर्डर जिनसे हमारा बॉर्डर कनेक्ट होता है, ठीक है, जिनसे हमारा बॉर्डर कनेक्ट होता है वहां पर भी जो है हाईवेज बनाने बनाने पड़ते हैं भाई ऑफ कोर्स, ठीक है। तो वो कौन बनाता है आपका बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, बीआरओ बनाता है।
अब ये वहां पे वही बात है भैया, बॉर्डर एरियाज में भी तो हमारे को सामान चाहिए, प्लस वहां पे हमारे मिलिट्री कैंप्स भी होते हैं, आपको पता ही है, क्योंकि भैया बॉर्डर है दूसरी कंट्री के साथ लग रहा है, तो आप भाई रहते हैं चांसेस हर एक हर एक कंट्री अपने बॉर्डर जिनका उनकी दूसरी कंट्रीज के साथ बॉर्डर लगता है उसको कनेक्ट करने के लिए हाईवेज भी बनाती है, और साथ ही साथ वहां पे प्रोटेक्शन के लिए वहां पे आपकी सेनाएं भी तैनात होती है। हमारे इंडिया में भी ऐसा, तो वहां मिलिट्री कैंप्स तक खाना पहुंचाना है और भी चीजें पहुंचानी है तो हाईवेज बनाए जाते हैं, रोड्स बनाए जाते हैं, लेकिन वो रोड कौन बनाएगा? बीआरओ बनाएगा, ये आप ध्यान रखना। बीआरओ का हेडक्वार्टर अपने न्यू दिल्ली में है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन इस साल सीयूटी में पूछा गया था, ठीक है। अब हम बात करेंगे रेलवेज की। Railways are best suited for the transportation of bulky goods. बिल्कुल भाई सीधी सी बात है, हैवी सामान लेकर जाना है और बहुत दूर तक लेकर जाना है तो सबसे बेस्ट होता है आपका रेलवे, ठीक है। स्पेशली जहां पर बहुत ज्यादा इंडस्ट्रीज हैं, बहुत ज्यादा अर्बन एरिया है, मिनरल्स बहुत ज्यादा है, तो वो रेलवे से कनेक्ट होती हैं। क्यों? इंडस्ट्रीज है तो इंडस्ट्रीज है तो सामान हैवी होगा तो रेलवे का यूज होगा, अर्बनाइज्ड भी है तो भी आपका जो है रेलवे यूज होगा। साथ ही साथ अगर आपके मिनरल्स मिल रहे हैं, अभी मिनरल्स में जैसे अब आपका आयरन एंड स्टील हो गया तो ये तो वैसे ही हैवी होता है, तो इनके लिए फिर इनको रेलवे से कनेक्ट किया जाता है, क्योंकि टिम्बर लाना होता है, मशीन्स लानी होती है और भी बहुत सारी चीजें होती है, ठीक है। All the continents have dense network while Europe, Europe is having the highest density of railways. ये ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है। देखो रोडवेज में नॉर्थ अमेरिका का नाम है, लेकिन रेलवेज की अगर डेंसिटी की बात करूं तो यूरोप का नाम आ जाता है। The railway network of Africa, Asia, South America connects to the mineral rich and fertile areas and is developed primary to utilize the natural resources. बिल्कुल ये भी आप ध्यान रखना कि अफ्रीका, एशिया और साउथ अमेरिका में जितने भी रेलवेज हैं वो ज्यादातर जो उनके मिनरल एरियाज हैं, ठीक है, वहां से जो है वहां पर ये ज्यादा डेवलप करे गए हैं, क्योंकि मिनरल एरियाज हैं तो ऑफकोर्स हैवी मटेरियल चाहिए, तो और रेलवे से ना कहीं ना कहीं ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी थोड़ी कम पड़ जाती है, क्लियर, इसीलिए। अब हम ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवेज की बात करते हैं। The railway line that runs across the continents and links in two called is trans, बिल्कुल एक ऐसी रेलवे लाइन जो एक पूरे कॉन्टिनेंट में रन कर रही है और कॉन्टिनेंट के एक एरिया को दूसरे एरिया से कनेक्ट कर रही है, उसको ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवे लाइन बोलोगे आप। They are constructed for economic and political reason. भाई पैसा भी बचाना और पॉलिटिकल तो वैल्यू देखो होती है रेलवे की, है ना, तो इसीलिए किया जाता है, ठीक है। अब हम अलग अलग जो है ट्रांस रेलवेज की बात करेंगे, जैसे सबसे पहला है साइबेरियन रेलवे, तो ये ध्यान रखना। अब ये है रट्टा मार चीज है, अब ये आपसे पूछा जाता है, रटना है ये आपको कि कहां पर है ये, किसको कनेक्ट कर रहा है। और आप ये भी ध्यान रखना इट इज इन रशिया। पहली बात तो साइबेरिया हो गया ना, और आपको पता है साइबेरिया वर्ल्ड का कोल्डेस्ट एरिया है, रशिया में है, और ये वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट रेलवे लाइन है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां से भी क्वेश्चन बनता है। वर्ल्ड का longest railway trans railway connecting line कौन सी है? Trans Siberian railway. ये जो है सेंट पीटरबर्ग वेस्ट में है और ईस्ट में पड़ता है व्लादिवोस्तोक, उसको कनेक्ट करता है। मतलब ई-, आप सोचो ईस्ट को वेस्ट से कनेक्ट कर रहा है, ठीक है, और बीच में उसका मास्को भी आता है, एक्सटर्क भी आता है, चाइना भी, सॉरी चीटा भी आता है, इनको कनेक्ट करता है, ठीक है। अच्छा, eight links important agro centre with fur centre connecting railway routes to important cities of Asia. भाई सीधी सी बात है, एशिया की बहुत सारी इंपॉर्टेंट एग्रो सेंटर्स इस एरिया में आते हैं, मतलब जहां से ये रूट पास होता है तो ये कनेक्टिंग चैनल की फॉर्म में काम करता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे यूनियन एंड पैसिफिक रेलवे की। ये जो है न्यूयॉर्क को जो है अटलांटिक कोस्ट से सैन फ्रांसिस्को को कनेक्ट करती है। तो अगेन दो कोस्ट होगी, दो एरियाज हो गए। बीच बीच में क्या आता है, ओमाहा आता है, शिकागो आता है, ऑटगन आता है, ठीक है। और इस पे क्या क्या एक्सपोर्ट किया जाता है इस रूट से, आपके ऑर्स होते हैं, ग्रेन्स होते हैं, केमिकल हो गया, मशीन्स हो गया, ये सब जो है इस रूट से लेके जाया जाता है। तो वही है, मैंने आपको बोला ये अब जो पोर्शन शुरू हुआ है दैट इज ऑल अबाउट रट्टा मार, तो आपको रटना है, ठीक है। नेक्स्ट आता है ट्रांस कैनेडियन, ये अभी हमने पढ़ा ही था। Constructed in 1886, it is 7050 kilometre long railway in Canada, ये आप ध्यान रखना। कब बना था ये? 1886 में बना था। लेंथ कितनी है इसकी? 7050 किलोमीटर है। कहां पर? नाम से ही पता चल रहा है कनाडा में है। लेकिन कनेक्ट किसको करता है? हैलीफैक्स है ईस्ट से और वेस्ट में है वैंकूवर, उसको कनेक्ट करता है, ठीक है। और ये भी जो है बहुत सारे इंडस्ट्रियल एरिया को कनेक्ट करता है, साथ ही साथ वहां की जो वीट बेल्ट है, प्रेरीज जो आपके घास के मैदान होते हैं, पढ़ा होगा ना आपने, प्रेरीज घास के जो मैदान होते हैं उनको कनेक्ट करता है, साथ ही साथ फॉरेस्ट एरिया को भी कनेक्ट करता है, और इसी वजह से इसको कनाडा की इकोनॉमिक आर्टरी बोला जाता है। एंड अगेन यहाँ पे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है कि कौन से रेलवे लाइन को कनाडा की आर्टरी, इकोनॉमिक आर्टरी बोला जाता है, that is trans Canadian railway, ठीक है। वीट और मीट जो है सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट होते हैं इस रूट से, ठीक है, मतलब वीट और मीट को लेकर जाया जाता है। क्लियर? <coughs> नेक्स्ट हम बात करते हैं Australian Transcontinental Railway. This rail line runs west east across the southern part of the continent from Perth on the south coast to Sydney, मतलब पर्थ से सिडनी को कनेक्ट करती है, ठीक है, ओके। इसके अलावा पोर्ट अगस्टा जो कि इंपॉर्टेंट पोर्ट है ऑस्ट्रेलिया का, उसको भी कनेक्ट करती है। Another north south line connects Adelaide and Alice Spring and to be joined later to the Darwin Birdam link. मतलब ये बन रही है और ऐसा बोला जा रहा है कि बाद में ये आपका डार्विन बर्डम लिंक को भी कनेक्ट कराएगी। क्लियर? तो ये तो वही आपको रटना है। आगे बढ़ते हैं ओरिएंट एक्सप्रेस, ये आपकी पेरिस से इस्तांबुल तक जाती है, इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है ओरिएंट वाला, इसमें मैं स्टार लगा देती हूँ, याद रखना, ठीक है। ये कनेक्टिंग, देखो कई बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा कि मैम इनकी लेंथ वेंथ भी है, क्या क्या याद रखें। जो सबसे मेन आपको याद रखना है वो कनेक्शन याद रखना है, कनेक्टिंग एरिया जरूर पूछेगा, ठीक है। तो ओरिएंट एक्सप्रेस आपके पेरिस को इस्तांबुल से कनेक्ट करती है, बीच में आपका बुडापेस्ट, वियना, ठीक है, ऑस्ट्रिया की कैपिटल है वियना, ठीक है।
और आपको बताना चाहिए इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर पड़ता है वियना में, म्यूनिच है, ठीक है, इन सबको और बेलग्रेड है, इन सबको कनेक्ट करती है ये, ठीक है। हुआ क्या था, पहले ही इनको जाने में पेरिस से इस्तानबुल जाने में दस दिन लगते थे, लेकिन अब इसकी वजह से सिर्फ चार दिन में आप पहुंच सकते हो। क्या क्या इस पे एक्सपोर्ट होता है, मशीनरी है, फ्रूट्स है, ऑट्स है, बैकन है, वाइन, चीज। अब देखो ये कहीं ना कहीं ना आप लोगों को कंफ्यूजिंग लग रहा होगा कि मैम हर एक रेलवे रूट पे ये सारी चीजें हैं और कई कई तो ऐसी भी होंगी जो कॉमन होंगी। फिर तो मैंने फिर आपको बोला मेन आपको याद रखना है कनेक्टिंग। मेन जो एग्जामिनर क्वेश्चन उठाता है वो कनेक्शन से उठाता है, कहां पर है ये रेलवे लाइन, ठीक है, लॉन्गेस्ट है, जैसे अभी हमने रशिया वाला पढ़ा तो लॉन्गेस्ट था वो वर्ल्ड का, वो ऐसे क्वेश्चंस उठाता है। कनाडा वाला पढ़ा कि वो कनाडा की इकोनॉमिक आर्टरी है, ऐसे क्वेश्चंस ही एग्जामिनर उठाता है, ये चीज आप ध्यान रखना, ठीक है। अब हम बात करते हैं वाटर ट्रांसपोर्ट की। तो this is the cheapest mode of transport as no construction cost is there and very little maintenance cost. बिल्कुल ट्रांसपोर्टेशन में अगर हम बात करें तो वाटर ट्रांसपोर्ट सबसे चीप होता है। एक तो भैया कुछ बनाना नहीं है, दूसरा मेंटेनेंस बहुत सस्ती है। उसके अलावा जो है, हाँ एक चीज आप ध्यान रखना, ओशियंस का जो लिंक होता है वो किससे किया जाता है, जो बड़े बड़े आपके साइजेस के शिप होते हैं उनसे किया जाता है। क्योंकि भाई देखो ओशियन ये तो है नहीं ना कुछ ही किलोमीटर के डिस्टेंस पर है, बहुत हजा, हजारों किलोमीटर का डिस्टेंस होता है दो ओशियंस के बीच में, तो वो जर्नी तय करने में साइज बड़ा होना चाहिए ओशियन का, सॉरी शिप का, ये बहुत मैटर करता है। Water transport is divided into, एक तो होता है आपका सी ट्रांसपोर्ट और एक होता है इनलैंड वाटरवेज। तो देखो आप ये ध्यान रखना, वाटर ट्रांसपोर्ट दो पार्ट्स में डिवाइड होता है। सी रूट्स तो आपके वो डिफरेंट सी रूट्स होते हैं जो अलग अलग मेजर ओशियंस और सीज को कनेक्ट करते हैं। इनलैंड होता है जो एक ही देश के अंदर चल रहे होते हैं, तो उनको आप इनलैंड वाटरवेज बोलते हो, ठीक है। चलिए सबसे पहले अगर हम बात करें सी रूट्स की, sea and ocean provide smooth highway traversable in all directions with no maintenance cost. तो ये बात आप ध्यान रखना कि जो सी और ओशियंस होते हैं, ठीक है, ये बहुत ही अच्छा, मतलब एक बिल्कुल स्मूथ हाईवे प्रोवाइड करते हैं और मेंटेनेंस कॉस्ट तो ना के बराबर होती है। आजकल जो है बहुत बड़े बड़े पैसेंजर शिप्स मॉडर्न टाइप के, बहुत ही आप अगर आप देखोगे ना तो लाइक इतने ज्यादा होते हैं कि कई लोग आजकल तो टूरिज्म का भी एक मेन अट्रैक्शन वो बन गया है कि उन पे मतलब ऐसा होता है कि एक शिप होता है जो आपको अलग अलग एरियाज में लेके जाता है, आपको दस दिन तक उसी में रहना है। इतने बड़े बड़े शिप्स हैं, सारी फैसिलिटीज उसके अंदर है, मतलब एयर ट्रांसपोर्ट से भी अच्छा खासा मतलब उनका किराया होता है, ठीक है। तो वो इसी की बात कर रहे हैं, बहुत बड़े बड़े modern passenger ships, cargo ships जो चीजें लेकर जाते हैं, बड़े बड़े कार्गोज लेकर जाते हैं, ठीक है। तो ये आजकल नेविगेशन में यूज होने लग गए हैं, बिल्कुल, क्योंकि भाई टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही है तो हो गई। तो अब हम मेजर सी रूट्स की बात करें तो नॉर्थ अटलांटिक सी रूट बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। क्यों इंपॉर्टेंट है ये वाली लाइन अभी बताती हूँ। सबसे पहले आप याद रखना, नॉर्थ ईस्टर्न यूएस को नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप से कनेक्ट करता है। वेरी इंपॉर्टेंट, याद रख लेना। नॉर्थ अटलांटिक सी रूट आपका किसको कनेक्ट करता है? यूएस का जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है उसको नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप से कनेक्ट करता है। It is the busiest in the world and also the big trunk route, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। और ये इस साल भी CUET में पूछा गया है कि which of the following is the busiest sea route in the world. सबसे ज्यादा ट्रैफिक रहता है इस सी रूट पे, नॉर्थ अटलांटिक वाले पे, तो ये सबसे बिजिएस्ट है वर्ल्ड का। इसे बिग ट्रंक रूट भी बोला गया है। ये क्वेश्चन भी एक और शिफ्ट में पूछा गया है कि कौन से सी रूट को बिग ट्रंक रूट बोला जाता है, that is North Atlantic sea route. तो इसलिए इसको याद रखना, नॉर्थ ईस्टर्न यूएस को वेस्टर्न, नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप से कनेक्ट करता है, बिजिएस्ट है और बिग ट्रंक रूट बोला जाता है। इसके बाद है Mediterranean Indian Ocean sea route. नाम से ही पता चल रहा है मेडिटेरियन सी को इंडियन ओशियन से कनेक्ट करता है। This route connects industrialized Western Europe with West Africa, South Africa, Southeast Asia, Australia and New Zealand. तो ये सारे एरियाज को ये कनेक्ट करता है। कनेक्ट क्यों करता है? बेसिकली गोल्ड है, डायमंड, अभी जैसे आपको पता है अफ्रीका तो गोल्ड की, डायमंड के लिए, इनके लिए बहुत फेमस है। कॉपर हो गया, ग्राउंडनट हो गया, ऑयल, पाम, कॉफी, फ्रूट्स जो है वो इससे ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं। बट फिर मैं आपको ये बात बोलूंगी, क्या ट्रांसपोर्टेशन होता है that is not important, but किसको कनेक्ट कर रहा है that is important. तो ये आप ध्यान रखना। क्लियर? आगे बढ़ते हैं Cape of Good Hope sea route, South Africa में आपको बताइए Cape of Good Hope. This routes links West Europe and West African countries. तो वेस्ट अफ्रीकन कंट्रीज को वेस्ट यूरोप से कनेक्ट करता है, जिसमें ब्राजील, अर्जेंटीना, यूरुग्वे आ जाता है। ठीक है, ट्रैफिक इज लेस, ट्रैफिक कम है क्योंकि इस रूट पर जितने नहीं भी जो है कंट्रीज पड़ती हैं उनके आसपास जो रिसोर्सेज है ना वो सिमिलर है। मतलब सोचो ब्राजील, अर्जेंटीना के पास जो रिसोर्सेज है वो सिमिलर है, तो भाई जब खुद के ही पास है तो फिर इसी दूसरों से क्या ही लेना। तो आप समझ रहे हो, इसी वजह से ये वाला जो सी रूट है आपको वो ज्यादा बिजी नहीं मिलेगा, तो बिजी आपको मिलता है नॉर्थ अटलांटिक वाला। क्लियर? कोस्टल शिपिंग की अगर हम बात करें, कोस्टल शिपिंग क्या होता है? Coastal shipping is a convenient mode of transportation with long coastlines, US, China and India. बिल्कुल, कोस्टल शिपिंग का मतलब होता है जो आपका कोस्टल एरिया होता है। अब मैं ये मानकर चल रही हूँ कि आपको कोस्टल एरिया पता होगा क्योंकि क्लास इलेवेंथ में आप पढ़कर आए हो। इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो इंडिया का वेस्टर्न और ईस्टर्न कोस्ट कोस्टल एरिया में आ जाता है। ठीक है, तो वहां पर जब आप इजीली फॉर्म में जो है शिपिंग कर पाते हो, ट्रांसपोर्टेशन कर पाते हो, तो that is आपका कोस्टल शिपिंग। ये जो होती है ये आपकी लैंड रूट पे कंजेशन कम कर देती है। ऑफ कोर्स जब आपको पानी मिल गया है तो फिर आप लैंड पे तो ऑफकोर्स लैंड से क्यों जाओगे, तो लैंड रूट पे कहीं ना कहीं इनकी वजह से कंजेशन कम हो जाता है। ठीक है, जैसे अगर हम बात करें स्वेज कैनाल की, very important, very very important, बहुत क्वेश्चन आता है CUET में, यहाँ से एग्जामिनर की फेवरेट होती है स्वेज कैनाल।
1869 में कंस्ट्रक्ट हुई थी, घोट के पी लेना बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। इनफैक्ट आगे कल को आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम भी दोगे ना तो भी पूछा जाएगा कि स्वेज कैनाल जो है वो कब बनी थी, 1869 में बनी थी। और मैं आपको ये भी बता देती हूँ, स्वेज कैनाल की वजह से ऐसा बोला जाता है अप्रॉक्सीमेटली इंडिया और यूरोप के बीच में 7000 किलोमीटर का डिस्टेंस कम हो गया है। 7000 किलोमीटर बहुत होता है ऐसा माना जाता है। कई जगहों पे 6000 लिखा है, कहीं पे 7 लिखा है, इसलिए मैंने अप्रॉक्स बोला है। क्लियर? चाहे 6000 भी हो तो भैया कम है, 6000 कोई कम थोड़ी ना, अच्छा खासा है, ठीक है। क्या है ये? एक तो इंसान ने बनाई है ये, कनेक्ट किसको करती है? रेड सी और मेडिटेरियन सी को। भाई डबल स्टार लगा देती हूँ, घोट घोट के पी लेना। General Test में भी की जो जीके आती है वहां भी ये क्वेश्चन आता है, स्वेज कैनाल कौन से ओशियंस या सी को कनेक्ट करती है? तो मेडिटेरियन सी और रेड सी को कनेक्ट करती है स्वेज कैनाल, ठीक है। 160 किलोमीटर ये लंबी है, ठीक है, 11 से 15 मीटर तक ये डीप है, बीच में कोई लॉक्स नहीं है और सी वाटर जो है एकदम फ्रीली वो करता है। अब लॉक्स क्या होता है, कई बच्चों के दिमाग में चल रहा होगा तो मैं एक बार बता देती हूँ। पता है क्या होता है, जैसे मान लो ये आपकी कोई कैनाल है, ठीक है, तो बीच में क्या होता है ना, ऐसे लॉक्स दरवाजे से बना दिए जाते हैं। कई बार क्या होता है ना, जैसे देखो, जैसे मानो यहाँ से पानी, जैसे मानो यहाँ से पानी निकलना शुरू हुआ, अब वो वहां जा रहा है, वहां तक पहुंचने में टाइम लगेगा, लेकिन अगर अब हमें इसमें शिपिंग करनी है, नाव चलानी है, तो हमें तो कॉन्टिन्यूस पानी चाहिए ना, तो इसलिए क्या होता है बीच में लॉक्स लगा दिए जाते हैं ताकि एकदम से पानी इकट्ठा हो, उसको खोलो और फिर वो आगे एकदम फ्लो में जाए। समझ आ रही है बात? वरना अगर लॉक्स जो होंगे नहीं होंगे तो क्या होगा, पानी आराम से धीरे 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 जा रहा है। बट स्वेज कैनाल में लॉक्स नहीं है, ये बात आप ध्यान रखना। आगे आप पनामा कैनाल पढ़ोगे उसमें है लॉक्स, ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान रखना। क्लियर? तो ये जो है इसमें कोई लॉक नहीं है और आराम से पानी जो है वो फ्लो करते हुए जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है Panama canal. It is a man made canal Atlantic Ocean with Pacific Ocean, again very important, ये भी इंपॉर्टेंट है। दोनों का कनेक्शन, इस पे भी डबल स्टार लगा देती हूँ भाई, याद रख लेना, घोट घोट के पी लेना, पूछा जाता है। Red Sea, Mediterranean Sea, Suez canal, Panama canal आपकी अटलांटिक ओशन और पैसिफिक ओशन को कनेक्ट करती है। ये उससे थोड़ी कम लंबी है, 72 किलोमीटर लॉन्ग है और इसमें जो है ये इसकी डीप कटिंग है, अराउंड जो है 12 किलोमीटर तक इसके अंदर बहुत डीप कट्स आते हैं, मतलब 12 किलोमीटर का एक एरिया ऐसा आता है जहां पे ये बहुत गहरी हो जाती है। और इसके कितने लॉक्स हैं, इसमें 6 लॉक्स हैं। और इसने जो है न्यूयॉर्क और सैन फ्रांसिस्को के बीच का डिस्टेंस लगभग 13,000 किलोमीटर कम कर दिया है, ठीक है। तो उसने इंडिया और यूरोप के बीच में, स्वेज कैनाल ने इंडिया और यूरोप के बीच में अप्रॉक्सीमेटली 7000 का डिस्टेंस कम किया है। पनामा कैनाल की अगर मैं बात करूं तो न्यूयॉर्क और सैन फ्रांसिस्को के बीच का लगभग 13,000 किलोमीटर का डिस्टेंस कम कर दिया है, ठीक है।
अब हम इनलैंड वाटरवेज की बात करें तो उसमें आता है आपका राइन वाटरवेज। ये जो है राइन वाटरवेज, ये Switzerland, Germany, France, Belgium, Netherlands का है ये, ठीक है, मतलब इनको कनेक्ट करता है ये, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखना कि राइन वाटरवेज किसको कनेक्ट करता है, जो इंडस्ट्रियल एरियाज हैं, किस किस के, स्विट्जरलैंड, जर्मनी, ठीक है, फ्रांस, बेल्जियम और नेदरलैंड्स, इनके कनेक्ट करता है। और ये आपका नॉर्थ अटलांटिक सी रूट के बीच में पड़ता है। कौन सा नॉर्थ अटलांटिक सी रूट? अभी बताया था, जो वर्ल्ड का सबसे बिजिएस्ट सी रूट है, ठीक है। The river Rhine flow through Germany and Netherlands. Actually क्या है, जर्मनी और नेदरलैंड्स के बीच में एक नदी बहती है जिसका नाम है राइन, और उसी पर बना हुआ है राइन इनलैंड वाटरवे, ठीक है। It flow through rich coalfield, Dussel Dusseldorf is an important port on this area. तो वही वो कह रहा है कि इस रास्ते में एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट पड़ता है जिसका नाम है डसलडॉर्फ, ठीक है। This waterway is most heavily use. हाँ, तो अब ये भी ध्यान में रखना, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा इनलैंड वाटरवे जो है वर्ल्ड का सबसे ज्यादा यूज होता है, ठीक है, कौन सा इनलैंड जो है वाटरवे जो है वो वर्ल्ड का सबसे ज्यादा यूज होता है, दैट इज, दैट इज आपका Rhine waterway, that is your Rhine waterway जो आपका वर्ल्ड का सबसे ज्यादा यूज होता है इनलैंड में, ठीक है। अब हम बात करते हैं वोल्गा की, ये भी एक डेवलप्ड वाटरवे है रशिया का। इट इज, अब ये तो सीधा आपसे इसकी लोकेशन पूछेगा, वोल्गा वाटरवे कौन से एक कंट्री में है, रशिया में है। It is navigable up to 11,200 kilometre drains up into the Caspian Sea, मतलब 11,200 किलोमीटर तक ये आप इस पे नेविगेट कर सकते हो और ये फिर कैस्पियन सी में जाके मिल जाता है। अब हम बात करेंगे एयर ट्रांसपोर्ट की, तो ये तो आप सभी को पता ही है, एयर ट्रांसपोर्ट सबसे फास्टेस्ट है भाई, लेकिन क्या ड्रॉबैक है, बहुत खर्चा होता है, कॉस्टली बहुत है, ठीक है, फास्टेस्ट जरूर है बट खर्चा है तो कॉस्टली है बहुत। Air transport has brought connectivity revolution in hospitable desert, mountainous area, snowfield where other means of transport are not reachable. फायदा ये है जहां पे ना लैंड ट्रांसपोर्ट पहुंच पाया ना वाटर ट्रांसपोर्ट पहुंच पाया, उन एरियाज को कनेक्ट करने में सबसे जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है वो किसने किया है, एयर ट्रांसपोर्ट ने किया है। और इसी वजह से एयर ट्रांसपोर्ट ने क्या ला दी है, एक क्रांति ला दी है। बढ़िया, ठीक है। Due to high construction and maintenance cost, air transport is more developed in highly industrialized country. बिल्कुल भाई, एक तो इसको बनाना बहुत महंगा पड़ता है, मेंटेनेंस भी महंगी पड़ती है, तो इसीलिए ज़्यादातर ये आपको डेवलप्ड कंट्रीज में मिलेगा, और वो भी जो इंडस्ट्रियलाइज्ड आपकी कंट्रीज हैं हाईली, वहां पे आपको मिलेगा। इसके अलावा आजकल तो सुपरसोनिक एयरक्राफ्ट्स यूज होते हैं, जिनकी वजह से हमारा जो डिस्टेंस है वो बहुत ही कम टाइम में बहुत अच्छा खासा डिस्टेंस कवर हो जाता है। अब हम पाइपलाइंस की बात करें तो पाइपलाइंस जो हैं वो आपकी water, petroleum, natural gas, liquefied coal को जो है लेकर जाती है। और न्यूजीलैंड में तो मिल्क भी पाइपलाइन से कवर होता, मतलब भेजा जाता है। This is again important question, इस साल आया है फिर से CUET में ये कि कौन से कंट्री में दूध जो है वो पाइपलाइन के थ्रू सप्लाई किया जाता है, that is New Zealand. Clear, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट।
यूएसए में बहुत ज्यादा पाइपलाइंस हैं। इनफैक्ट बिग इंच Geography की पहली शिफ्ट का पहला क्वेश्चन है, मतलब जब, जब Geography का पेपर स्टार्ट हुआ था डोमेन्स में तो पहली शिफ्ट में ही ये क्वेश्चन आया था बिग इंच पाइपलाइन का कि बिग इंच क्या है, इट्स अ फेमस पाइपलाइन, कहाँ की है, यूएस की है। तो एक तो ये ध्यान रखना पाइपलाइन है, क्योंकि वो बिग इंच के साथ पाइपलाइन लगा के नहीं देगा, पूछेगा ये क्या है, पाइपलाइन है, कहाँ की है, यूएस की है। क्या ट्रांसपोर्ट करती है, पेट्रोलियम, कहाँ से कहाँ तक, गल्फ ऑफ मैक्सिको के पेट्रोलियम को नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स तक लेकर जाती है। जो यूएस के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स आते हैं वहां तक आपकी ये गल्फ पाइप जो है, बिग इंच पाइपलाइन जो है पेट्रोलियम लेकर जाती है। तो फिर से मैं इस पे डबल स्टार लगा रही हूँ क्योंकि ये साल CUET में आया है, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं, ट्रांसपोर्ट हमारा यहाँ पे खत्म हो जाता है। अब हम बात करने वाले हैं Communication की, ठीक है। Long distance communication in the form of telegraph and telephone are important. भाई सीधी सी बात है, टेलीग्राफ और टेलीफोन जो है, ठीक है, आपको किसी से दूर से बात करनी है तो पहले टेलीग्राफ और टेलीफोन के थ्रू हम बात किया करते थे। Mid nineteen century American telegraph and telephone company enjoyed monopoly. तो पहले क्या था, मिड नाइनटीन सेंचुरी तक ज़्यादा टेलीग्राफ कंपनीज नहीं थी, तो अमेरिकन की जो टेलीग्राफ टेलीकॉम कंपनी थी उसी ने मोनोपोली इंजॉय करी है। ये कंपनी थी भैया मैं, मेरा ही बोलबाला है, ठीक है। डेवलपिंग कंट्रीज में सेलफोन्स जो है वो आजकल रूरल एरियाज में ज़्यादा पॉपुलर हो गया है, बिल्कुल हो गया है भाई। अगर हम बात करें सैटेलाइट्स की, आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स जो हैं वो हमारे डेवलप करे गए हैं और वो इसीलिए डेवलप करे गए हैं भाई, देखो सैटेलाइट्स के बहुत फायदे हैं। सैटेलाइट से सबसे बड़ी बात तो आप अपने देश पे नजर रख सकते हो, अपने देश के रिसोर्सेज के बारे में जान सकते हो, कहाँ कहाँ पे कौन सा रिसोर्सेज है, कनेक्टिविटी इंप्रूव होती है। This is a satellite communication which has reduced per unit area and time of communication. खुद सोचो ना आप, सैटेलाइट की वजह से आज Communication कितना सस्ता हो गया है। दिमाग लगाओ, पहले जियो का रिचार्ज कितना महंगा हुआ करता था, आप देख लो कितना सस्ता है। वैसे भी अगर आप देखोगे तो पहले डेटा कितना महंगा हुआ करता था, पूरे महीने में वन जीबी मिला करता था, और आजकल तो पर डे में आपको एक से डेढ़ जीबी मिल जाता है, अनलिमिटेड भी होता है, है ना। तो ये सब किसकी वजह से हो पाया, सैटेलाइट Communication की वजह से ही हो पाया है, ठीक है। इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया ने अपना खुद का सैटेलाइट बनाया था, आर्यभट्टा, वेरी इंपॉर्टेंट, याद रख लेना कब लॉन्च किया था, फर्स्ट अप्रैल 1979 को, भास्कर टू और फिर रोहिणी 1980 में। ये याद कर लेना, दिस इज इंपॉर्टेंट, ये पूछा जाता है इंडिया का पहला सैटेलाइट कौन सा है, अपना आर्यभट्टा। भास्कर जो है, चैलेंजर और इनसेट आईबी सैटेलाइट, ये इनके नाम है। तो ऑफकोर्स ये लॉन्ग डिस्टेंस Communication और वेदर फोरकास्टिंग में हेल्प करते हैं, ठीक है। इनसे हमारी Communication पॉसिबल हो पाती है और मौसम के बारे में जो हम अनुमान लगाते हैं कि शायद आगे आने वाले दिनों में बारिश हो सकती है, ये हो सकता है, वो हो सकता है, तो सारी चीजें इन वाले सैटेलाइट्स की वजह से पॉसिबल हो पाती हैं।
ठीक है, चलिए यहाँ पे हमारा जो है चैप्टर खत्म हो जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया चैप्टर बहुत आसान है, बट चैप्टर में स्टैटिक चीजें ज्यादा हैं। स्टैटिक में भी मैंने देखो आपका काम आसान कर दिया है। एक तो आपको ये बता बता के कहाँ से कैसे कैसे CUET में क्वेश्चन पूछा गया है वो आसान किया है। दूसरा मैंने आपको ये भी बताया है कुछ भी ना याद कर पाओ तो भाई ये तो याद कर ही लेना कि कौन सा वाटर ट्रांसपोर्ट जो है या कौन सा आपका जो है रोड ट्रांस कॉन्टिनेंटल जो आपके ट्रांस वो है रेलवेज है वो किसको कनेक्ट कर रही हैं, तो इसको तो जरूर कर लेना, ये पूछे जाएगा। ठीक है, चलिए कुछ क्वेश्चंस करते हैं। When was the first public railway line opened? पहली पब्लिक रेलवे लाइन जो है वो कब ओपन करी गई थी? तो बताइए भाई, पहली जो है पब्लिक रेलवे लाइन जो है वो कब ओपन करी गई थी? बताइए क्या लगता है, 1815 में, 1825 में, ठीक है, ठीक है, या फिर 1835 में, ठीक है, या फिर नन ऑफ द अबव। बताइए क्या लगता है? संसार की बात हो रही है। अच्छा यहाँ पे लिखा ही नहीं है, ऐसे तो देखो संसार की बात होनी चाहिए, तो क्या लगता है क्या होना चाहिए? चलिए बिल्कुल संसार की ही बात हो रही है कि फर्स्ट पब्लिक रेलवे लाइन कब ओपन करी गई थी? तो first public railway line open करी गई थी आपकी 1825 में। कब ओपन करी गई थी? 1825 में। ऐसा बोला जाता है स्टॉकटन इंग्लैंड में, स्टॉकटन और डार्लिंगटन के बीच में खोली गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Name the longest railway route of the world. ये तो अभी बताया मैंने आपको। लॉन्गेस्ट जो है railway route, trans Siberian, trans Canadian, trans Australian या नन ऑफ द अबव। अभी बताया था आपको लॉन्गेस्ट रेलवे रूट। तो लॉन्गेस्ट रेलवे रूट की अगर हम बात करें तो आपका है ट्रांस साइबेरियन रेलवे, जो कि आपका कहाँ पर पड़ जाता है? रशिया में। ठीक है, ध्यान रखना। Next, which mode is suited for carrying a large volume of bulky material? Bulky material ले जाने के लिए भैया हम किसका यूज करते हैं? तो कितना आसान क्वेश्चन है। रोड्स का नहीं, रोड्स शॉर्ट डिस्टेंसेस के लिए हेल्पफुल होते हैं। रेलवेज का, एयरवेज का तो कतई नहीं करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या जाएगा? रेलवेज का, है ना, क्योंकि हम रेलवेज को यूज करते हैं। Next, identify the country which has the highest density of railway network. Railway network सबसे ज्यादा कौन सी कंट्री की है? बताइए भाई। Highest density of railway network, बताइए भाई, highest density of railway network, बताइए क्या लगता है, क्या लगता है करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? Highest density of railway network किसकी है? ठीक है, किसकी है बताइए भाई, क्या लगता है?
बताइए क्या लगता है क्या होना चाहिए करेक्ट आंसर? क्या लगता है करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? वैसे अगर आप जो है आ, मेरी मानकर चलो तो <clears throat> अगर आप देखोगे तो इसका आंसर वैसे अगर आप नेट पर देखोगे तो कुछ और मिलेगा, ठीक है। बट अगर आप बात करोगे रेलवेज के बारे में तो करेक्ट आंसर आपका क्या जाएगा? करेक्ट आंसर आपका जाएगा यूएस का, ठीक है। करेक्ट आंसर आपका क्या जाने वाला है? यूएस का, क्योंकि सबसे ज्यादा जो डेंसिटी मिली है रेलवे की वो सबसे ज्यादा कहाँ पर है? यूएस की है, ठीक है। चलिए next question, which is the busiest sea route of the world? ये भी मैंने आपको बताया था। बिजिएस्ट सी रूट कौन सा है? जो आपका नॉर्थ ईस्टर्न यूएस को लेकर वेस्टर्न, नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप को कनेक्ट करता है, तो that is North Atlantic sea route. कौन सा है आपका? North Atlantic sea route. Which mode provides door to door service? Door to door service कौन सा मोड प्रोवाइड करता है? रोड्स, रेलवेज या एयरवेज? तो नाम से ही पता चलता है भैया एयरवेज तो मतलब एरोप्लेन तो हमारे घर आने से रहा, ठीक है। रेलवेज भी नहीं आती है, बट येस रोड से आपको चीजें अपने घरों के अंदर मिल जाती हैं, डोर टू डोर सर्विस मिलती है। What does the big inch pipeline transport? ये इस साल आया है CUET में, मैंने आपको बताया है ना। ये क्वेश्चन अलग अलग तरीके से पूछा गया है, कहीं किसी शिफ्ट में पूछा बिग इंच पाइपलाइन कहाँ की है, यूएस की है, क्या ट्रांसपोर्ट करती है ये पूछा गया है, ठीक है। तो इस तरीके से है। तो आप बताइए क्या ट्रांसपोर्ट करती है? तो बहुत अभी बताया था आपको, पेट्रोलियम ट्रांसपोर्ट करती है, कहाँ की है? यूएस की है, बता चुकी हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये जो चैप्टर है वो यहाँ पे ओवर हो जाता है फाइनली, ठीक है। मैंने आपको बोला ही था चैप्टर आसान है, ज्यादातर चीजें स्टैटिक है, तो रट्टा मार है। कुछ चीजें मैंने आपको समझाई है, बट कुछ चीजें देखो मेरे हाथ में भी नहीं है, जस्ट आपको मगअप करनी है। अब मगअप में भी क्या मगअप करनी है, तो मैंने वो काम आपके लिए आसान कर दिया। कनेक्टिविटी याद कर लेना वो इंपॉर्टेंट है, या अगर किसी के बारे में लॉन्गेस्ट बता रखा है, हाईएस्ट बता रखा है, तो वो भी याद कर लेना, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ये बिल्कुल मत सोचकर चलना कि वन शॉट चल रहा है तो चैप्टर कवर नहीं होगा, सारे के सारे टॉपिक्स जो है वो आपसे पूछे जाते हैं, आई मीन आपको कराए जाते हैं, और टाइम टू टाइम बताया भी जाता है कि यहाँ से ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। चलिए फिर मिलते हैं अपनी अपनी फाइनल टैगलाइन के साथ, मुश्किल वक्त माई डम सक। Bye bye.